में एसआई यानी कि सब इंस्पेक्टर के लिए 975 पदों पर जो है भर्ती होनी है। अब इस संबंध में आपको जानकारी बताता हूँ। छत्तीसगढ़ पुलिस में सब इंस्पेक्टर के 975 पदों पर भर्ती के लिए राज्य शासन द्वारा जो है मंजूरी दे दी गई है। प्रदेश में 2013 के बाद से सब इंस्पेक्टर के पदों पर भर्ती जो है नहीं हुई है। अब 2021 में जो 975 पदों पर सब इंस्पेक्टर के लिए भर्ती होना है, तो आप लोगों के लिए बहुत ही अच्छा सुनहरा अवसर मौका है। और आपके जानकारी के लिए बता दूं कि इसके अंतर्गत 1 से 31 अक्टूबर यानी एक तो एक अक्टूबर से लेकर 31 अक्टूबर के बीच में फॉर्म लिया जा सकता है, फॉर्म भरा जा सकता है। इन पदों पर भर्ती के लिए जल्द ही पुलिस की ओर से अधिकृत सूचना जारी कर दी जाएगी। जो पुलिस विभाग है उसके द्वारा जो है कि एग्ज़ाम कब होगा, आवेदन कब से भरना है, इस संबंध में जो है सूचना जारी होगा। तो आवेदन की प्रक्रिया पूरी करने के बाद एक से डेढ़ महीने में लिखित और शारीरिक परीक्षा आयोजित किया जाएगा। मतलब कि आपका आवेदन फॉर्म भरा जाएगा और उसके बाद जो है परीक्षा होगा, लिखित पेपर होता है, फिजिकल होता है, उन संबंध में जो है एक से डेढ़ महीने में वो सभी प्रोसेस हो जाएगा। यानी एक अक्टूबर से लेकर इकतीस अक्टूबर के बीच में आपका फॉर्म भराएगा। उसके बाद नवंबर या दिसंबर में आपका जो है शारीरिक परीक्षा या फिजिकल हो सकता है। तो मैं आपके जानकारी के लिए बता दूं कि एग्ज़ाम को तो आप निकाल सकते हैं, एसआई का एग्ज़ाम आप क्रैक कर सकते हैं, लेकिन सबसे ज़्यादा आपको मेहनत जो है आपको फिज़िकल में करना होगा, क्योंकि फिज़िकल ही नहीं निकलता कई लोगों का एसआई या बन एसआई बनने के लिए। तो आपको अगर सब इंस्पेक्टर बनना है तो आप फिज़िकल में सबसे ज़्यादा मेहनत कीजिए। ऐसा नहीं कि आप फिज़िकल बस में मेहनत की और एग्ज़ाम की तैयारी नहीं की, आप एग्ज़ाम की भी तैयारी कीजिए, लेकिन आपको फिज़िकल को सबसे अच्छे से देखना है। यदि आप फिज़िकल में अच्छे स्कोर करते हैं तो एग्ज़ाम में आपका कम अंक आता है, फिर भी आपका सिलेक्शन जो है हो सकता है। तो आप सब इंस्पेक्टर बनने के लिए आपके पास बहुत ही अच्छा मौका है। क्या होता है ना कि सब इंस्पेक्टर के पास जो नौ सौ पचहत्तर पद अभी आया है, अब कब आए ये पता नहीं। तो आप लोग एग्ज़ाम की अच्छे से तैयारी कीजिए और वीडियो को जितना हो सके अपने दोस्तों में शेयर कीजिए ताकि उन्हें भी जानकारी मिल सके। और चैनल को सब्सक्राइब कर देना, बेल नोटिफिकेशन को भी ऑन कर देना ताकि जब भी मैं वीडियो अपलोड करूँ तो उसकी जानकारी सबसे पहले आपको मिल सके। और comment करके बताना आपको वीडियो कैसे लगा।